Hello everyone, welcome to IFAS। और आज से आपके GAT B के शॉर्ट कॉन्सेप्ट शुरुआत कर रहा हूं मैं, जिसके अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ट्रांसजेनिक प्लांट किस तरीके से बनाया जाता है। तो ये एक बेसिक सा छोटा सा concept with question, practice question मैं आपको प्रैक्टिस करवाने वाला हूं। और मैं आज से बायोटेक्नोलॉजी के शॉर्ट बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपके सामने लेके आने वाला हूं, जो कि टॉपिक आपको बहुत ज्यादा हार्ड लगते हैं। अब मैं आपके वो जितनी डिफिकल्टीज है उनको छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट के अंदर सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे साथ में आपको ऐसे ही रोज शॉर्ट कॉन्सेप्ट्स को देखना है, लाइक करना है और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना है। तो बढ़ते हैं, आज का जो नया कॉन्सेप्ट का टॉपिक है वो आ जाता है transgenic plant with questions practice हम करने वाले हैं। सबसे पहली बात आ जाती है कि सर प्लांट तो हमें पता है कि प्लांट किस तरीके से होता है, क्या इसके अंदर मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, बट ये ट्रांसजेनिक प्लांट क्या होता है। ट्रांसजेनिक प्लांट का मतलब ये होता है कि प्लांट की वो वैरायटी जो कि आप उसमें अपना डिजायर पर्पस ढूंढते हो। तो आपका क्या डिजायर पर्पस होगा? आपका डिजायर पर्पस हो सकता है कि आप उस प्लांट को ऑर्नामेंटली अच्छे से डेवलप करना चाहते हो, या आप उस प्लांट से सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का प्रोडक्शन करवाना चाहते हो, या आप उस प्लांट के अंदर फूड की क्वालिटी को इंक्रीज करना चाहते हो, या हम बोल सकते हैं आप उस प्लांट को किसी पेस्ट या एंटीबायोटिक से रेसिस्टेंट करवाना चाहते हो। तो ऐसे हाइब्रिड प्लांट को कहा जाता है ट्रांसजेनिक प्लांट। और ये ट्रांसजेनिक प्लांट किस तरीके से बनाया जाता है उसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हो कि ये है बायोटेक्नोलॉजी की लेबोरेटरी, जिसके अंदर एक छोटा सा स्टूडेंट यह प्लांट के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहा है। और आपने जरूर माइक्रोपोरोगेशन मेथड के बारे में तो सुना ही होगा, जो कि प्लांट को लेबोरेटरिकल कंडीशन में, इन विट्रो कंडीशन में, स्ट्राइल कंडीशन में डेवलप करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो आज मैं आपको उसी मेथड को ट्रांसजेनिक प्लांट के ऊपर लगाकर बताऊंगा। तो आज हम जानेंगे कि ट्रांसजेनिक प्लांट आखिरकार किस तरीके से बनते हैं और कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको आज ही डिस्कस करवा दूंगा। तो बढ़ते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट के ऊपर कि ट्रांसजेनिक प्लांट क्या होते हैं, किस तरीके से होते हैं। तो ट्रांसजेनिक प्लांट एक ऐसे प्लांट होते हैं जिनके अंदर एक मॉडिफाइड जीन का इंसर्शन होता है इनके मेन डीएनए के अंदर। अब आपको भी पता है कि अगर प्लांट की मॉर्फोलॉजी की बात कर ली जाए या उनसे निकलने वाले बेनिफिशियल प्रोडक्ट की बात कर ली जाए, ये सारे डिपेंड करते हैं प्लांट के डीएनए के ऊपर, ठीक है। मतलब डीएनए के पास में वो सारे कोडिंग प्रोटीन्स की सीक्वेंस प्रेजेंट होती है जो कि उसके बॉडी स्ट्रक्चर को, मॉर्फोलॉजिकली, फिजियोलॉजिकली स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो अगर कभी हम इनके डीएनए के अंदर ही मॉडिफिकेशन करते हैं तो हम इनके मॉर्फोलॉजिकली के साथ-साथ फिजियोलॉजिकली चेंजेस को भी बदल सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने का सबसे पहला पर्पस ये होता है कि हमें हमारे डिजायर्ड डीएनए को या जीनोम को इनके प्लांट के डीएनए के अंदर इंसर्ट करवाना होता है। जैसे ही हम हमारे डिजायर्ड डीएनए को इंसर्ट कराते हैं तो हमारा डिजायर्ड डीएनए प्लांट की मशीनरी का यूज करके प्रोटीन्स का फॉर्मेशन करता है और वो एक प्रोटीन प्लांट के अंदर एक एक्स्ट्रा कैरेक्टरिस्टिक्स के फॉर्म में दिखाई देता है, ठीक है। तो ट्रांसजेनिक प्लांट क्या है? Plant are genetically modified by the inserting foreign gene into their genome. इनके जीनोम में फॉरेन जीन का इंसर्शन किया जाता है, वो भी किन्हीं मैकेनिज्म के थ्रू यहां पर फॉरेन जीन का इंसर्शन किया जाता है। मेजर पर्पस क्या होता है ट्रांसजेनिक प्लांट का? पर्पस ये होता है कि आप न्यू ट्रेट्स को जनरेट करना चाहते हो, they are that are not naturally present in the plant, जो कि प्लांट के अंदर नेचुरली प्रेजेंट नहीं है, आप उसको एक एक्स्ट्रा एडवांटेज देना चाहते हो। जैसे बड़ी-बड़ी कंपनियां जो होती है वो प्लांट से सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के प्रोडक्शन के लिए प्लांट को ट्रांसजेनिक प्लांट बना देती है और ये ट्रांसजेनिक प्लांट मल्टीपल अमाउंट्स में सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का प्रोडक्शन करते हैं जो कि मेडिसिन इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा हद तक के यूज किए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कभी मैं आपको बता दूं, विनक्रिस्टीन, विनब्रास्टीन, टैक्सोल, ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है जो कि कैंसर की थेरेपी में यूज किए जाते हैं। बात कर लेते हैं कि ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए आप किन-किन मैकेनिज्म का यूज कर सकते हो, कौन-कौन सी टेक्निक का यूज कर सकते हो ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए। तो how transgenic plant are created, तो टेक्निक्स की अगर हम बात कर ले तो टेक्निक्स मतलब हमें ट्रांसजीन को, डिजायर्ड जीन को प्लांट के अंदर, प्लांट के जीनोम में इंसर्शन करवाना है तो आप कौन-कौन सी टेक्निक का यूज कर सकते हो। सबसे पहली टेक्निक आ जाती है एग्रोबैक्टीरियम मेडिएटेड ट्रांसफॉर्मेशन। एग्रोबैक्टीरियम की अगर मैं बात करूं तो एग्रोबैक्टीरियम एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है।
ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है, साथ ही साथ एक सॉइल बैक्टीरिया है जो कि प्लांट के अंदर क्राउन गोल्ड डिसीज कॉज करता है। ये तो आपको पता ही है, क्राउन गोल्ड डिसीज कॉज करता है। और यही क्राउन गोल्ड डिसीज होती है इनके अंदर प्रेजेंट एक टी डीएनए के कारण, और ये टी डीएनए के पास में जीन्स प्रेजेंट होते हैं ऑक्सिन साइटोकाइनिन हार्मोन्स के, जो कि ट्यूमर इंडक्शन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और इन्हीं जीन के जो हार्मोन्स है उनके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि ये ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने में कितने ज्यादा बेनिफिशियल होते हैं। तो एग्रोबैक्टीरियम का यूज किया जाता है। जीन गन की बात कर ले तो जीन गन यहां पर एक ऐसी मेथड होती है जो कि डिजायर्ड जीनोम को प्लांट के अंदर, प्लांट के जीनोम में इंसर्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। और एक और एक मेथड की बात कर ले, अगर आपने इन मेथड्स के बारे में सुना होगा, क्रिस्पर और कैस नाइन, ये जीनोमिक एडिटिंग करने वाली एक मेथड है जहां पर हम जीनोम को एडिट कर सकते हैं, ठीक है, मतलब उनको ट्रांसजेनिक बना सकते हैं, रिकॉम्बिनेंट बना सकते हैं। उस मेथड को हम क्या बोल देते हैं यहाँ पर, CRISPR Cas nine method. Process का ओवरव्यू अगर मुझे देना है तो प्रोसेस के ओवरव्यू में सबसे पहला प्रोसेस आ जाता है इंसर्शन, जहां पर आपको आपके डिजायर्ड जीनोम को इंसर्ट करवाना पड़ेगा किसी एक वेक्टर के अंदर। और आफ्टर जैसे ही आपने इंसर्शन करवा दिया और इंसर्शन करने के बाद उस वेक्टर वाली स्पीशीज को आपको कॉन्जुगेट करवाना पड़ेगा आपके प्लांट सेल के साथ, और फिर वहां पर वेक्टर को ट्रांसप्लांट करवाना पड़ेगा। जैसे ही वेक्टर प्लांट सेल के अंदर जाता है तो अपने जीनोम का इंसर्शन करता है। तो नेक्स्ट स्टेप आ जाती है insertion, and then last step आती है आफ्टर इंसर्शन के बाद में expression of desired foreign gene, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम आ जाते हैं इनकी स्टेप्स के ऊपर कि कौन-कौन सी स्टेप्स होना चाहिए ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए। तो स्टेप्स की बात कर ले कि जो स्टेप यहाँ पर ट्रांसजेनिक प्लांट क्रिएट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है उसके ऊपर बात कर ली जाए। पहली स्टेप यहां पर होती है आइसोलेशन ऑफ जीन। आप सबसे पहले तो अपने डिजायर्ड प्लांट से उस जीनोम को आइसोलेट कीजिए। अब कैसे आइसोलेट कर सकते हैं, जैसे कि आपके पास में एक डिजायर्ड प्लांट है, मान लो ये है आपके पास एक प्लांट की स्पीशीज, आप गए फील्ड के अंदर और आपने देखा कि ये प्लांट बहुत ही ज्यादा ऑर्नामेंटली सुंदर है, बहुत ही ज्यादा अच्छा दिखता है।
ठीक है, और आप चाहते हैं कि ये प्लांट का जीनोम हमारे पास होना चाहिए, तो आप क्या करोगे, इस प्लांट की सेल को यहाँ से एक्सट्रैक्ट करोगे, बाहर निकालोगे, सेपरेट करोगे। इस प्लांट की सेल से आपको डिजायर्ड डीएनए, डीएनए का आइसोलेशन करना पड़ेगा, ठीक है। आप चाहते हो कि ये प्लांट का जीनोम हमें चाहिए, इनसे वो जीनोम चाहिए जो कि इस प्लांट का मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर बना रहा है, इतना अच्छा ऑर्नामेंटल स्ट्रक्चर बना रहा है, तो आपको करना पड़ेगा डीएनए का आइसोलेशन। फिर उसके बाद में आपको डीएनए सीक्वेंसिंग मेथड का यूज करना पड़ेगा। डीएनए सीक्वेंसिंग मेथड के बाद में आप बायो इंफॉर्मेटिक टूल से मेटिक टूल्स की मदद से आप जैसे कि यहाँ पर ब्लास्टा फास्टा का यूज कर सकते हो। ब्लास्टा फास्टा का यूज करके आप उस जीनोम को देख सकते हो जो, या उस जीनोम को सिलेक्ट कर सकते हो जो कि यहाँ पर इस मॉर्फोलॉजी का फॉर्मेशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। या तो आप किसी मेथड्स का यूज कर सकते हो, ठीक है, जो कि आपको ये बता सके कि कौन सा जीनोम जो है वो जीनोम यहाँ पर इनके अंदर अलग है, ठीक है। फिर आप उस जीनोम को सेपरेट कर लो, मतलब आपने आइसोलेट कर लिया जीनोम को, आइसोलेट जीन। जीन को आइसोलेट करने के बाद में सेकेंड स्टेप होती है, सबसे फर्स्ट स्टेप यहाँ पर क्या है, आइसोलेट जीन। सेकेंड स्टेप यहाँ पर होती है जीन का इंसर्शन। जो जीन आपने आइसोलेट किया है उस जीन को आपको डिजायर्ड वेक्टर के अंदर इंसर्ट करना है। मान लो कि ये है जीनोम जो कि आपने सेपरेट किया है, ठीक है, जिसकी sequence A T G C T A T, ये कोई सीक्वेंस है जो कि आपने ये इस पर्पस से आइसोलेट किया है कि ये वाली सीक्वेंस इस प्लांट के मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। फिर आपको क्या करना है, उसको जीन को इंसर्ट करवाना है किसी वेक्टर के अंदर। वेक्टर के अंदर जैसे ही आप जीन को इंसर्ट करवाते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये रहा एक वेक्टर, इस वेक्टर के अंदर आपको इस जीन को इंसर्ट करवाना है, तो ये वेक्टर रिकॉम्बिनेंट वेक्टर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। यहां पर आपका जो वेक्टर है वो वेक्टर कन्वर्ट हो जाएगा रिकॉम्बिनेंट वेक्टर के अंदर, ठीक है। ये रहा आपका डिजायर्ड जीनोम, ये बन गया यहां पर रिकॉम्बिनेंट वेक्टर, ठीक है, रिकॉम्बिनेंट वेक्टर। और थर्ड स्टेप आ जाती है सिलेक्शन, कि आपको आफ्टर रिकॉम्बिनेशन के बाद ट्रांसफर करवाना है इसको प्लांट सेल के अंदर। प्लांट सेल के अंदर जैसे ही आप ट्रांसफर करवाते हो with the help of Agrobacterium mediated या जीन गन मेथड या तो क्रिस्पर कैस नाइन मेथड्स के थ्रू, जैसे ही आपने इसको ट्रांसफर करवाया वहां पर सेकेंड स्टेप हो जाती है इंसर्शन की, ठीक है। रिकॉम्बिनेंट के बाद में प्लांट में आ जाता है इंसर्शन। इंसर्शन करवाने के बाद थर्ड स्टेप आ जाती है सिलेक्शन। अब उन प्लांट सेल को सेलेक्ट करना यहाँ पर मेन रीजन बन जाता है जिनके अंदर आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रेजेंट है या डिजायर्ड डीएनए प्रेजेंट है। सिलेक्शन की प्रोसेस में आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है ट्रांसफॉर्म सेल को with the help of antibiotic resistance, ठीक है। आपने जो डिजायर्ड डीएनए दिया है या आपने जो वेक्टर दिया है उसके अंदर एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस का जीन होगा, उस जीन की मदद से आपको यहाँ पर सिलेक्शन करना है। फोर्थ आ जाता है रीजनरेशन, जहां पर आपको उस प्लांट की सेल को अब ऑक्सीन का अमाउंट सबसे ज्यादा देना है। आपको भी पता है जहां पर ऑक्सीन का अमाउंट ज्यादा होता है वहां कैलस का फॉर्मेशन होता है। फिर आपको ऑक्सीन के साथ में साइटोकाइनिन का अमाउंट भी इंक्लूड करना है। अगली स्लाइड में मैं आपको ऑक्सीन साइटोकाइनिन के बारे में बताता हूं। फिफ्थ स्टेज होती है स्क्रीनिंग की, कि आप कंफर्म करो क्या आपने जो ट्रांसजीन इंड्यूस किया था उसका एक्सप्रेशन उस प्लांट सेल में हो रहा है या नहीं हो रहा है। एंड देन सिक्स आ जाता है प्लांटिंग, जहां पर आप ट्रांसजेनिक प्लांट को सॉइल के अंदर ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। तो अब इस स्टेप्स को मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाता हूं। अब इस डायग्राम को ध्यान से समझो और ये समझने की कोशिश करो कि आखिरकार इस प्रोसेस में क्या किया जा रहा है। सबसे पहले क्या करना है, हमें एक एग्रोबैक्टीरियम की स्पीशीज लेना है। इस एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमर फेशियंस के टीडीएनए को आपको सेपरेट करना है। जैसे ही आपने टीआई प्लाज्मिड को सेपरेट किया, सेपरेट करने के बाद आपको उस टीआई प्लाज्मिड को कट करके with the help of restriction enzyme आपको आपका डिजायर्ड डीएनए का फ्रेगमेंट इसके साथ में इंसर्ट करना है। जैसे ही आपने अपना डिजायर्ड डीएनए का फ्रेगमेंट यहां पर इंसर्ट कर दिया, फिर उसके बाद इस वेक्टर को वापस से ट्रांसफर करना है एग्रोबैक्टीरियम स्पीशीज के अंदर। जैसे ही आपने एग्रोबैक्टीरियम के अंदर ये वेक्टर को ट्रांसफर किया, आफ्टर इस वेक्टर की मदद से या इस एग्रोबैक्टीरियम की मदद से आपको प्लांट सेल में उनके जीनोम में इस वेक्टर के जीनोम को इंसर्ट करवाना है, ठीक है। तो आपको पता है एग्रोबैक्टीरियम जो है वो अपने जीनोम को विर जीन्स की मदद से ट्रांसफर करता है किसी प्लांट सेल में, ठीक है। जैसे ही प्लांट सेल के अंदर यहाँ जीनोम का इंसर्शन होता है, प्लांट सेल को आपको कल्चर करना होता है आफ्टर सिलेक्शन। कल्चर करने के लिए आपको यहाँ पर ऑक्सीन साइटोकाइनिन की जरूरत होती है, ठीक है। अब ये कल्चर प्रोसेस के बाद में मैं आपको यहां पर डिटेल में समझाता हूं। कल्चर करने के लिए जब आप ऑक्सीन का कंसंट्रेशन ज्यादा देते हो आपके कल्चर मीडिया में, तो वहां पर कैलस का फॉर्मेशन होता है। आपको सबसे पहले कैलस का फॉर्मेशन करना पड़ेगा एक अकेली प्लांट सेल से। कैलस क्या होता है? कैलस एक unorganised undifferentiated mass of cell होता है, अनऑर्गेनाइज्ड अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल होता है। और आपको ये जरूर पता है कि प्लांट की सेल टोटीपोटेंसी शो करती है, टोटीपोटेंट नेचर की होती है। टोटीपोटेंट का मतलब ये होता है single plant cell whole plant को बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। ठीक है, जैसे ही हमने यहां पर कैलस का फॉर्मेशन किया, अब कैलस के फॉर्मेशन के बाद हमें चाहिए प्लांटलेट्स को बनाने के लिए साइटोकाइनिन और ऑक्सिन का एक कंसंट्रेशन। तो अब क्या करना होता है, अब आपको ऑक्सिन के साथ साइटोकाइनिन को भी ऐड करना पड़ेगा। तो आपको ऐड करना है ऑक्सिन के साथ साइटोकाइनिन को। अब ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का रेशियो अगर कभी टू इज टू वन के रेशियो के अंदर हो तो यहां पर रूटिंग जनरेट होती है। याद रखना, यहां पर रूटिंग होती है, मतलब कि जो कैलस की सेल है, यहां पर मान लो कि ये कैलस की सेल इस तरीके से है, तो इस कैलस की सेल में इस तरीके से रूटिंग जनरेट होगी। ठीक है, क्योंकि रूट जनरेट करना बहुत जरूरी है, रूटिंग जनरेट होगी। देन इसके बाद अगर आप ऑक्सिन और साइटोकाइनिन का रेशियो वन इज टू टू के इसके अंदर करते हो, साइटोकाइनिन का रेशियो वन इज टू टू के रेशियो में करते हो, तो यहां पर शूटिंग जनरेट होती है। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाती है, यहां पर शूटिंग, शूटिंग जनरेट होती है। जैसे ही आपने कैलस का जनरेशन किया, फिर आपने रूटिंग करी, फिर आपने शूटिंग करी, कैलस ने यहां पर शूट बनाना चालू कर दिया, ये बन गया है शूट, यहां पर शूट बनना चालू कर दिया। अब ये रूटिंग शूटिंग बनने के बाद नेक्स्ट स्टेप आती है एक्लिमेटाइजेशन की। एक्लिमेटाइजेशन की स्टेप के अंदर क्या होता है, एक्लिमेटाइजेशन का मतलब ये होता है कि अब आपको इस टीनी प्लांटलेट्स को पेट्री प्लेट मीडिया से निकालकर एक सिंथेटिक सॉइल वाले पॉट के अंदर लगाना है, जो कि लेबोरेटरिकल इन विट्रो कंडीशन में ही होगा। फिर उसके बाद में एक प्रोसेस होती है हार्डनिंग प्रोसेस। हार्डनिंग प्रोसेस ये शो करती है कि अब आपका प्लांटलेट जो है वो एक फील्ड वाली सॉइल के अंदर ग्रोथ करने के लिए कैपेबल है और फिर आप उससे एक ट्रांसजेनिक प्लांट यहां पर बना सकते हो। तो नेक्स्ट एन यहां पर बन जाता है ट्रांसजेनिक प्लांट। ठीक है, इसके बाद में कौन सी प्रोसेस होती है, एक्लिमेटाइजेशन। याद रखना, एक्लिमेटाइजेशन का मतलब क्या होता है कि हम यहां पर प्लांट सेल को या प्लांटलेट को एक्लिमेटाइज कर रहे हैं उसकी फाइनल प्रोसेस के लिए। ठीक है, उसको सॉइल के अंदर ग्रोथ करवाने के लिए, क्योंकि आपने उनको मीडिया के अंदर ग्रोथ करवा दिया, अच्छी कंडीशन में ग्रोथ करवा दिया, अब उनको सॉइल के अंदर भी तो ग्रोथ करवाना है, इसीलिए आपको एक्लिमेटाइजेशन करना होता है। नेक्स्ट एंड फाइनल स्टेज होती है हार्डनिंग। हार्डनिंग का मतलब होता है अब आप इसको सिंथेटिक, सॉरी, आप उसको फील्ड की सॉइल में ग्रोथ करवा सकते हो और वहां पर ये मैच्योर प्लांट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से जो प्लांट बनता है उस प्लांट को कहा जाता है ट्रांसजेनिक प्लांट। तो होप सो कि आपको यहां पर ट्रांसजेनिक प्लांट समझ में आया होगा। बात कर लेते हैं सर, ट्रांसजेनिक प्लांट तो बना लिया जो आपने डिजायर्ड डीएनए वेक्टर के अंदर इंसर्ट किया, क्या उसका किस तरीके से स्ट्रक्चर होता है उसके ऊपर बात कर ली जाए कि कौन-कौन से जीन्स जो होते हैं वो कंट्रोल करते हैं आपके ट्रांसजीन को इंसर्ट करने के लिए या रेगुलेट करने के लिए। तो सबसे पहली बात कि आपको सबसे पहले तो ट्रांसजीन प्रमोटर का यूज करना पड़ता है। ये प्रमोटर ये रिप्रेजेंट करता है कि आपका ट्रांसजीन का एक्सप्रेशन होना है या नहीं होना है। मतलब आपके ट्रांसजीन जो आपने डिजायर्ड डीएनए डाला है प्लांट सेल में, उसके पास में लगा होता है प्रमोटर जो कि प्रमोट करता है उस डिजायर्ड डीएनए के एक्सप्रेशन को। और एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता सकता हूं कि, अ, केमवी वायरस 35S प्रमोटर यूज किया जाता है, ठीक है। कैवलीफॉर्म मोज़ेक वायरस जो कि एक प्लांट वायरस है उसका प्रमोटर लिया जाता है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग कॉन्स्टिट्यूटिव एक्सप्रेशन वाला प्रमोटर है। कॉन्स्टिट्यूटिव का मतलब होता है कंटिन्यूअस एक्सप्रेशन करने वाला प्रमोटर है, कंटिन्यूअस एक्सप्रेशन करने वाला प्रमोटर है। और फिर ट्रांसजीन प्रमोटर जो कि actual insert of encode the desired trait, ठीक है, जो कि इनकोड करता है टोटल आपके डिजायर्ड प्रोडक्ट को। फिर बात कर लेते हैं टर्मिनेटर सीक्वेंस की। तो टर्मिनेटर सीक्वेंस के अंदर क्या होता है, टर्मिनेटर सीक्वेंस जो कि आपके डिजायर्ड डीएनए के सिंथेसिस को टर्मिनेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। टर्मिनेट का मतलब ये होता है कि जहां पर आपका डिजायर्ड प्रोडक्ट बन चुका है अब उसको और आगे तक के सिंथेसाइज ना किया जाए, उसको टर्मिनेट किया जाए। इसके लिए यूज किया जाता है एनओएस टर्मिनेटर जो कि नोपालाइन सिंथेस का जीन है। याद रखना, नोपालाइन सिंथेस का जीन है जो कि टर्मिनेटर की तरह काम आता है। टर्मिनेटर सीक्वेंस जो कि यहां पर आप बोल सकते हो इन्हेंसर और साइलेंसर की अगर मैं बात कर लूं तो ये कुछ एक्स्ट्रा सीक्वेंस होती है जो कि मॉड्यूलेट करती है एक्सप्रेशन लेवल को। तो आपको याद रखना है कि एक्सप्रेशन लेवल को मॉड्यूलेट करने के लिए यहाँ इन्हेंसर और साइलेंसर सीक्वेंस का यूज किया जाता है। नेक्स्ट इसको डायग्रामेटिकली देख लिया जाए तो ये मान लो कि ए बी सी डी चार आपके डिजायर्ड डीएनए हैं। इन चारों डिजायर्ड डीएनए के अंदर प्रमोटर की जगह पर आपको यूज करना है केवलीफॉर्म मोज़ेक वायरस 35S का प्रमोटर और एनओएस नोपालाइन सिंथेस का टर्मिनेटर सीक्वेंस जो कि एक स्ट्रॉन्ग कॉन्स्टिट्यूटिव प्रमोटर की तरह काम आता है। और यहां पर ये वेक्टर का जीन है, ठीक है, वेक्टर है, और ये रहा आपका डिजायर्ड डीएनए।
desired DNA. तो इस तरीके से इस डीएनए को आपको ट्रांसजेनिक प्लांट बनाने के लिए यूज करना होता है, जिससे कि आपका प्लांट ट्रांसजेनिक बन पाए। चलो तो अब वीडियो को पॉज करते करते क्वेश्चंस को अप्लाई करो जरा। सबसे पहला question, what is the transgenic plant? क्या होता है transgenic plant? The plant modified using the foreign DNA, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? A plant modified using the foreign foreign DNA. Plant with the naturally occurring gene, नहीं, यहां पर तो नेचर की बात कर ली जा रही है। प्लांट विद म्यूटेटेड जीन, बिल्कुल नहीं। म्यूटेटेड जीन से जो प्लांट बनता है उसको क्या कहा जाता है यहां पर? याद करो, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि प्लांट का जो म्यूटेटेड जीन हो जाए तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, ठीक है। चलो मैं ही बता देता हूं, सोमाक्लोनल वेरिएशन कहा जाता है। Plant with increase the natural growth, बिल्कुल नहीं। Next question, what is the first step in the creating a transgenic plant? सबसे पहली स्टेप होती है जीन को आइसोलेट करना, कि आपको पहले तो आपके डिजायर्ड जीनोम को आइसोलेट करना है। Next question, which of the following is used to transfer the foreign DNA into the plant cell? क्या यूज किया था आपने? आपने यूज किया था एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमरफेशियंस का, क्रिस्पर कैस नाइन का, और आपने यूज किया था जीन गन का, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है question, which method is commonly used for selecting successful transgenic plant? कौन सी मेथड यूज करते हो आप सक्सेसफुल सेलेक्टिंग के लिए ट्रांसजेनिक प्लांट का? तो यूज किया जाता है एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस को। Next and last question, what is the final step in the producing a transgenic plant? Final step ये होती है यहां पर प्लांट रीजनरेशन, ठीक है, जिसके अंदर प्लांट को रीजनरेट किया जाता है। तो होप सो कि आपको मेरा ये शॉर्ट कॉन्सेप्चुअल वीडियो अच्छा लगा होगा, और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको ये वीडियो किस तरीके से लगा और आप आगे कौन-कौन से शॉर्ट टॉपिक से रिलेटेड कॉन्सेप्ट चाहते हो, ठीक है। तो बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्चुअल वीडियो मैं डे पर डे आपको देता रहूंगा, विद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। आगे आने वाले वीडियोस के अंदर मैं आपको ट्रांसजेनिक प्लांट के एग्जाम्पल्स के ऊपर लेके आऊंगा कि कौन-कौन से ट्रांसजेनिक प्लांट बनाए हुए हैं और इनका क्या बेसिक पर्पस है, ठीक है। तो thank you everyone, thank you for watching this video. Video को लाइक करना मत भूलिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो thank you, thank you for watching this video and happy learning.